नमस्कार, जोहार, गुड इवनिंग। मेरा नाम है कमलेश महतो और आज आपके सामने जो उपस्थित हुए हैं उसमें हम बात करेंगे झारखंड सहायक आचार्य सिक्स टू एट की परीक्षा से संबंधित। आपको ज्ञात होगा कि झारखंड में सिक्स टू एट और वन टू फाइव के लिए कुल छब्बीस हज़ार पदों की बहाली होनी है और इसमें वन टू फाइव की परीक्षा की प्रक्रिया शुरू हुई है, खास करके हिंदी जिनका विषय है उनकी परीक्षाएं हुई है और चुनाव के बाद ये संभावना है कि वन टू फाइव की प्रक्रिया ख़त्म हो जाएगी, मतलब एग्ज़ाम ले लिया जाएगा, उसके बाद सिक्स टू एट की भी एग्ज़ाम लिया जाएगा। आज हम जो वीडियो आपके सामने लेकर आए हैं उसमें मुख्यतः बात करेंगे सिक्स टू एट में जिनका लैंग्वेज है और जिन्होंने इंग्लिश लैंग्वेज का चयन किया है पेपर टू और पेपर फोर में। पेपर टू मतलब जिन्होंने ग्रेजुएशन करा होगा इंग्लिश में तो जाहिर सी बात है उनका इंग्लिश ही पेपर होगा पेपर फोर में, है ना। तो पेपर टू और पेपर फोर का चूंकि सिलेबस सेम है तो ये सिलेबस एक ही होगा पेपर टू और पेपर फोर का। अगर पेपर टू में इंग्लिश लिया है आपने और आपका इंग्लिश से ग्रेजुएशन है, पेपर फोर में इंग्लिश है आपका, तो आपके लिए दोनों पेपर टू और पेपर फोर सेम होगा। बाकी तो पेपर थर्ड समझते हैं जिसमें जनरल स्टडीज़ का पेपर है और पेपर वन एक और भाषा है जिसमें आप इंग्लिश या जो भी कुछ ले सकते हैं, तो उसमें आप जानते हैं कि जो अधिसूचित भाषाएं हैं पंद्रह, उनमें से मैं कुछ चयन कर सकते हैं। तो मुख्य रूप से चूँकि पहली भाषा जो है क्वालिफाइंग है उसकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ, मुख्य रूप से मैं बात कर रहा हूँ पेपर टू और पेपर फोर के बारे में, उसका जो सिलेबस है और जिन्होंने इंग्लिश भाषा का चयन किया है उनके लिए, तो उनके लिए क्या सिलेबस रहेगा, उनके लिए क्या स्ट्रेटजी हो सकती है। साथ ही आ, हम आपके साथ एक वायदे के साथ भी आए हैं कि जो आपका टॉपिक्स है उससे रिलेटेड हम एमसीक्यू क्वेश्चंस बीच-बीच में लेकर आएंगे और आप एमसीक्यू क्वेश्चन की बेहतर प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आ, आपके लिए पंद्रह plus mock test paper two और पेपर फोर दोनों के लिए है। इसमें आप मत समझिएगा कि ये केवल पेपर टू के लिए है। आप अगर सिलेबस को बढ़िया से देखे होंगे तो आपको पता होगा कि पेपर टू के बारे में कहा गया है कि पेपर फोर पर ही आधारित होगा वह पत्र, है ना। तो ये जो ये इसका पाठ्यक्रम है खास करके सहायक आचार्य वाला, इतना उलझा हुआ है। आप देख रहे हैं कि जब से बहाली की प्रक्रिया शुरू हुई है, इसकी नीतियाँ, इसकी नियमावलियाँ और इसके सिलेबस को लेकर बड़ा उहापोह है, एक कन्फ्यूजन है बहुत बड़े पैमाने पर, है ना। तो इसके सिलेबस और पाठ्यक्रम को समझना भी अपने आप में एक बड़ी समझिए कि फतह है, एक बड़ी विक्ट्री है, है ना। तो हम इस सिलेबस को समझेंगे और मैंने जैसा कहा कि अगर आप बेहतर तैयारी चाहते हैं इंग्लिश की, मॉक टेस्ट लगाना चाहते हैं, तो आप इसको आ, हमारा जो Study4Goals का ऐप है उससे आप आ, आप मॉक टेस्ट खरीद सकते हैं, जिसमें 15 प्लस आपको मॉक टेस्ट मिलेंगे और 99 के आ, दर पर, रेट पर, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम इस सिलेबस को डिस्कशन करते हैं, उसके बाद हम प्रश्नों को भी देखेंगे। तो सबसे पहले आप देखिए कि इसमें इंग्लिश का ग्रामर पोर्शन है। इस पेपर का नाम है इंग्लिश लैंग्वेज एंड लिटरेचर का पोर्शन है। तो इसमें पहला जो है आपका देखिए एरर रिकॉग्निशन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, फिल इन द ब्लैंक्स होंगे, उसके बाद वोकेबुलरी होंगे जिसमें एंटोनिम्स सिनोनिम्स वगैरह भी होंगे, उसके अलावा स्पेलिंग्स होंगे, मतलब ग्रामर का पूरा पोर्शन ही उठा दिया एक तरीके से आप देखेंगे तो। उसके बाद ग्रामर में एडजेक्टिव है, पूरा पार्ट्स ऑफ स्पीच देख सकते हैं, एडजेक्टिव है, नाउन है, प्रोनाउन है, वर्ब है, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट है, इंटरचेंजेबिलिटी है of noun and verb, gerund, participle, infinitive, कुछ छोड़ा नहीं, adverb, tense, clauses, transformation, narration, voice, preposition. तो ये हो गया आपका देखिए। उसके बाद सेंटेंस, सेंटेंस स्ट्रक्चर से रिलेटेड भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जैसे सिनोनिम्स मैंने कहा, सिनोनिम्स ही है, एंटोनिम्स है, सेंटेंस कंप्लीशन है, इडियम्स एंड फ्रेजेज हैं एंड कंप्रहेंशन पैसेजेज भी पूछे जा सकते हैं। ये हुआ, हो गया आपका एक पोर्शन। आप देखिए लिटरेरी पोर्शन में, अब मेरे ख्याल से इसमें आप क्या बताया जाए, ये, ये तो खैर ऐसे है ग्रामर का पोर्शन है, आप देख सकते हैं बड़ी लंबी चौड़ी और एक बृहद सिलेबस है, it's a very vast syllabus सब में यार पूरा क्या कहा जाए सिलेबस में अगर टिप्पणी करी जाए तो बहुत कुछ कहा जा सकता है, लेकिन फिर भी देखिए अब लिटरेचर पोर्शन है वो भी एक बहुत बड़ा एरिया को कवर करता है और हूबहू जो जैसे झारखंड सीजीएल की जो सिलेबस थी वही इन्होंने उठा कर रख दिया है। बहुत ज़्यादा इन्होंने मशक्क़त और मेहनत करने की आ, कोशिश नहीं करी है। देखिएगा इसमें आप क्या करना है, लिटरेचर में जो नॉवेल पोर्शन है उसमें चार नॉवेल पढ़ने हैं। The first one is the old man and the sea, Ernest Hemingway का एक नॉवेल है, एक नॉवेला, नॉवेल क्या है, नॉवेला है, है ना। तो इस नॉवेला को पढ़ना है। And the second one is the painter of science, R K Narayan द्वारा लिखी गई एक नॉवेल है। And then the third one the power and the glory, Graham Greene की एक uh, बहुत प्रसिद्ध नॉवेल है। उसके बाद फास्टिंग फीस्टिंग, अनीता देसाई की भी एक फैमिली ड्रामा है, ये भी पढ़नी है। उसके बाद देखिए पोइट ड्रामा पोर्शन, ड्रामा में भी चार ड्रामा पढ़ना है, प्लेज हैं, जिसमें आपका देखिए द टेम्पेस्ट शेक्सपियर द्वारा लिखित, डॉक्टर फॉस्टस क्रिस्टोफर मार्लोई के द्वारा लिखी है। उसके अलावा फाइनल सॉल्यूशन वन, एक चीज़ आप जरूर ध्यान रखिएगा कि यदि आप इंग्लिश भाषा से हैं या फिर किसी से भी हैं तो आपका जो सिलेबस है और उसमें जो वर्क्स दिए गए हैं, नॉवेल्स हैं, ड्रामा है, पोइट्रीज है, शॉर्ट स्टोरीज है, एसेज हैं, जो भी हैं, उनके नाम और उसके जो नॉवेलिस्ट हैं, ड्रामेटिस्ट हैं या पोइटिस्ट हैं, पोइट पोएट हैं, उनके नाम और उनके जो जो वर्क्स हैं उनको ज़रूर याद रखिएगा। क्या होता है कि कई बार आपको एकदम डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं सिलेबस से ही, है ना। तो ये वाली एकदम जो सिली मिस्टेक है ये ना करें आप। डॉक्टर फॉस्टस हैं, final solutions by Mahesh Dattani, Hayavadana एक हिस्टोरिकल ड्रामा है गिरीश कर्नाड द्वारा, है ना। ये यार थोड़ी बहुत जो ये लोग हैं जिन्होंने लिखा है द टेम्पेस्ट विलियम शेक्सपियर, तो you should have एटलीस्ट ओवरव्यू और uh, uh, कह सकते हैं इंट्रोडक्टरी इंफॉर्मेशन अबाउट शेक्सपियर। उसी तरीके से क्रिस्टोफर मार्लोवी जो कि प्रीडिसेसर था शेक्सपियर का, उसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी, खास करके उनकी जो अन्य और वर्क्स हैं, अदर वर्क्स उनके जो फेमस हैं, उनके बारे में आपको थोड़ी बहुत पता होना चाहिए। And the same way we move towards poetry. आपका पोइट्री में देखिए क्या पढ़ना है, सोनेट 29 है, विलियम शेक्सपियर द्वारा लिखित है। And the rainbow William Wordsworth की एक बहुत अच्छी पोएम है, नेचर पोएम है। And the second one the traveller Walter de la Mare की लिखी कविता है। लीडली lead kindly light Cardinal Newman ने लिखी है, एक स्पिरिचुअल काइंड ऑफ पोएम है। The Splendor Falls Alfred Lord Tennyson द्वारा लिखी गई है। ओड टू नाइटिंगेल एक बहुत समझ सकते हैं कि one of the best poem written by Shelley है ना, तो सॉरी शेली कहना है किट्स द्वारा है ना, जॉन किट्स का ओड टू नाइटिंगेल उसका है। Ode to the west wind याद आ रहा था मुझे, इसलिए मैंने कहा शेली। तो जॉन किट्स द्वारा लिखी गई है ode to Nightingale. The Hollow Man T S Eliot द्वारा लिखी गई है। टेलीफोन कन्वर्सेशन ओल सोइनका के द्वारा लिखी गई है। And a river A K Ramanujan ने लिखी है। This are these are the poetry portion in which you have to read nine poems. Okay, and the fourth one ये history history of the English language है, है ना। इसमें उससे पहले हम थोड़ा सा देख, अच्छा शॉर्ट स्टोरीज है ना, शॉर्ट स्टोरीज देख लीजिए। तो शॉर्ट स्टोरीज में छः शॉर्ट स्टोरीज है, जिसमें देखिए a snake in the grass R K Narayan की है, the castaway Rabindranath Tagore ने लिखी है, castaway, the man of the house Frank O Connor ने लिखी है, है ना। तो ये हुआ। उसके बाद द फ्लड कमला मार्कंडेय ने लिखा है ये। उसके बाद the country of the blind H G Wells द्वारा लिखी गई है, एक बहुत बड़े नाम है इनका शॉर्ट स्टोरीज में। उसके बाद the basement room Graham Greene के ही द्वारा लिखी गई है। याद करिए रॉबर्ट ग्रीन और ग्राहम ग्रीन, ग्राहम ग्रीन है ना, अच्छा ग्राहम ग्रीन है, तो उन्होंने उनकी शॉर्ट स्टोरीज भी पढ़नी है और एक नॉवेल भी पढ़ना है। उसके बाद हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज में देखिए, history of English language A C Whorf की किताब को इन्होंने रेफरेंस दिया है। Origins of English language Joseph Willis द्वारा जो लिखी है, उससे आपका ये पोर्शन कवर हो जाएगा। देखिए एक अलग जो, हाँ, उसके बाद जो अगला पोर्शन आपके सामने आता है वो है एसेज का। एसेज में महात्मा गांधी की वॉलंटरी पॉवर्टी पढ़ना है आपको। हाँ, ये बड़ी अच्छी एसे है, voluntary poverty and discipline for daily life, ये सेकंड है। And the third one the civilization of the day C E M Joad की लिखी गई एक ऐसे है। And the third fourth one letter to a teacher Nora Rossi and Tom कोहली, उस ट्रांसलेशन वर्जन है, उसको पढ़ना है। उसके बाद कमला नेहरू, जवाहरलाल नेहरू द्वारा लिखी गई ये ऐसे है, इसको पढ़ना है। देखिए फोनेटिक्स का एक पोर्शन है, है ना, तो इस फोनेटिक्स का पोर्शन मैं आपको थोड़ा सा ऊपर करता हूँ तो आपको बेहतर दिखेगा। फोनेटिक्स का पोर्शन है, इसमें देखिए मुख्य रूप से आपको पढ़ना है a text book of English phonetics for Indian students, जो बाला सुब्रमण्यम द्वारा लिखी गई है, उसमें आपको इसका कंटेंट इस पोर्शन से मिल जाएगा। उसके बाद एक course in phonetics P Ledford द्वारा लिखी गई है। इन दो, दो किताबों से आप फोनेटिक्स का पोर्शन को कवर कर सकते हैं। तो ये हुआ एक, ऐसे तो मैं पाँच मिनट में आपको सिलेबस समझा दिया, but when you will go through the syllabus almost it is diving like in a sea और ओशियन। इस तरीके से लगता है जब आप सिलेबस को पढ़ना शुरू करते हैं तो लगता है कि समंदर में हम अपने आप को कूदा हुआ पा रहे हैं, है ना। तो ये एक लंबी चौड़ी सिलेबस है। लेकिन एक चीज़ जो आपको यहाँ पर ध्यान रखनी चाहिए, जैसा कि मैंने पहले भी आपको ये बताया कि यह सिलेबस आपको देखिए पेपर टू में ये आपका हो गया एक सौ अस्सी नंबर का, है ना। इन पेपर वन एक सौ अस्सी नंबर का द सेम वन, है ना। दूसरी भाषाओं को जैसी भाषा इंग्लिश वालों को थोड़ी सी बेनिफिट कही जा सकती है, क्योंकि जो पेपर फोर है उसमें जो बाकी भाषा के लोग हैं उनके लिए नब्बे क्वेश्चन, फिफ्टी परसेंट लिखा है तो उसका मतलब है कि नब्बे क्वेश्चन इंग्लिश का और नब्बे क्वेश्चन उनकी जो संबंधित भाषा है उससे। अब इंग्लिश वालों के लिए क्या है, केवल इंग्लिश है, तो कि one eighty question will be asked from the English only, है ना। तो एक सौ अस्सी क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपको इसी से। और एक मजे की बात समझिए, प्लस आपको जो पेपर टू है उसमें सौ क्वेश्चन, सौ question from the same syllabus, so you will cover almost 280 questions, 280 question from the this syllabus only, है ना। तो एक थोड़ा सा तो आपके लिए एडवांटेज है। आप अगर दूसरे भाषाओं के जो कैंडिडेट्स हैं उनके कंपैरिजन में आप देखेंगे तो आप खुद को एक तरीके से लकी ही समझेंगे, है ना। तो this is all about the syllabus. In coming videos we will talk about the MCQs, topic wise we will cover the MCQs, है ना। जैसे शुरू में हमारे पास जो पोर्शन आता है that is novel. So we will start from the very first novel. हम लिटरेचर से शुरू करेंगे and then we will move to grammar. Okay, so the first one जो नॉवेल हमारे सामने है, कहाँ गया, सॉरी, हाँ, old man and the sea. तो जो इनसे बन सकते हैं क्वेश्चन, तो उन क्वेश्चन के सहारे हम उस स्टोरी को भी समझने की कोशिश करेंगे and will talk about the इम्पोर्टेंट uh, कह सकते हैं कि incidents, important incidents of the novel, important character of the novel और the important phases that passes through in the that, in that very novel. तो उस पूरे उस नॉवेल की जो कह सकते हैं कि मेन मेन घटनाएं हैं, मुख्य जो घटनाएं हैं, उन सबों के बारे में हम लोग बात करेंगे थ्रू क्वेश्चंस, है ना, क्वेश्चन के थ्रू। तो this class uh, can be uh, understood as one of the introductory class. It, it is about uh, conveying about the courses, uh, course that has been launched by Study4Goals. तो उस कोर्स के बारे में आपको कन्वे करना था, and then we'll talk about uh, and uh, also will uh, I will inform you about the further classes, है ना, कि आगे की क्लासेस में जो हम बात करने वाले हैं particularly about topic wise MCQs, तो that can be very beneficial for your coming examination. तो best of luck for examination ahead, और मैं कहूँगा कि आप जुड़े रहें और आ, पूरी कोशिश रहेगी कि मैं और सागर सर आपको इस परीक्षा के लिए पूरी तरह से आपको तैयार करूं, है ना, और सभी टॉपिक से रिलेटेड आपको कंटेंट बेहतर तरीके से उपलब्ध कराया जाए, है ना। तो that's all from today's class. आज यहीं क्लास खत्म करेंगे and in next video will talk about the MCQs from the novel uh, The Old Man and Sea written by Ernest Hemingway. Thank you. Hmm.